Hello and welcome back to my channel. बात करेंगे इस वीडियो में इंडिया के सबसे महँगे स्टॉक्स यानी एमआरएफ के बारे में, और अगर इसको मैक्स कर दिया जाए तो यहाँ से जो लोगों के लिए परसेंटेज निकल के आता है almost definitely a monthly bagger stock. एक टाइम पर कुछ 1800 के आसपास का ट्रेड करता था और प्रेजेंट टाइम में ये 92,840 का स्टॉक ट्रेड कर रहा है और 52 वीक्स का हाई इसका 96,000 देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली बात करेंगे और क्या टारगेट इसको लेकर के हो सकते हैं, किन लेवलों पर सपोर्ट इसको देखने को मिल सकता है। तो चलिए बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। और अगर इसके फंडामेंटली बात कर ली जाए इस स्टॉक के बारे में तो उनतालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिलता है। स्टॉक पी सिक्सटी नाइन का, डेफिनेटली इंडस्ट्री पी से काफ़ी ज़्यादा है। आर ओ सी और आर ओ ई ठीक ठाक देखने को मिलते हैं। करंट प्राइस की बात कर ही ली है। अगर इसका डेप्ट देखने को जाए तो तीन हज़ार करोड़ के आसपास का देखने को मिलता है। डेप्ट इक्विटी काफ़ी कम है, पॉइंट टू टू है। और हाई लो की बात की तो सिक्सटी टू थाउजेंड इसका लो है और हाई की बात करें नाइन्टी सिक्स थाउजेंड है। ये फिफ्टी टू वीक्स के बताते हैं। Dividend company point one six percent का ही डिलीवर करती है और फेस वैल्यू दस रुपये की है। और ये स्टॉक इतना महँगा क्यों है, इसका एक कारण है। अगर हम इसके बैलेंस शीट में जाएं तो ये देखने को मिलता है कि इसकी जो शेयर कैपिटल है सिर्फ चार करोड़ देखने को मिलती है। तो मतलब चार करोड़ ही share market में अवेलेबल है। उसमें से भी अगर प्रमोटर होल्डिंग देखी जाए तो सत्ताईस परसेंट के आसपास होल्ड करते हैं। म्यूचुअल फंड भी six point five nine percent के आसपास होल्ड करते हैं और जो फॉरेन इंस्टीट्यूशन है वो अठारह परसेंट होते हैं। और रिटेल के पास और अदर्स में देखा जाए तो रिटेल इन्वेस्टर्स से बारह परसेंट की ही लिक्विडिटी मार्केट में अवेलेबल है। तो लिक्विडिटी काफ़ी कम मार्केट में अवेलेबल है और ये भी एक कारण है कि स्टॉक में इतने हाई वैल्यूएशन पे है। अदरवाइज कोई मार्केट कैप ज़्यादा नहीं, इससे बड़े बड़े मार्केट रिलायंस के रिलायंस हो गई, विप्रो हो गई, बहुत बड़े बड़े मार्केट कैप है, लेकिन इसका मार्केट कैप सिर्फ उनतालीस हज़ार करोड़ का है। बस प्रॉब्लम यही है कि इन्होंने अपने शेयर को टाइम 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 पे स्प्लिट नहीं किया, उसी कारण से ये शेयर इतना महंगा हमें देखने को मिलता है। रिजर्व की बात करें तो कंपनी के पास अच्छे रिजर्व देखने को मिलते हैं। बोरोइंग का काफ़ी नहीं है, अदर लाइबिलिटीज चलो छोड़ दीजिए तो ये कोई काफ़ी नहीं है। और, और कम और कॉन्स्टेंटली कंपनी अच्छा प्रॉफिट भी लगातार अर्न करती आ रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि कंपनी ओवरऑल अच्छा परफॉर्म करती है। यहाँ पर काफ़ी अच्छा हुआ करता था और ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छा निकल के आ रहा था मार्च के आसपास से पाँच सौ छप्पन करोड़। यहाँ पे थोड़ी डेफिनेटली गिरावट देखने को मिली है, लेकिन स्टॉक में ऐसे कोई फॉल वगैरह देखने को नहीं मिले हैं और ये जो फॉल थे वो आ चुके हैं। अब स्टॉक में क्या हो रहा है, तो अब स्टॉक में ये हो रहा है कि अभी बिल्कुल रजिस्टेंस पर है। अगर यहाँ से ब्रेकआउट आता है तो स्टॉक एक लाख दस हज़ार के आसपास टच करता हुआ दिखेगा। अगर यहाँ से डाउन आता है तो स्टॉक फिर से इकहत्तर हज़ार के आसपास भी आता हुआ दिखेगा। डेफिनेटली बीच में एक सपोर्ट सेवेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास भी देखने को मिलता है। और इस प्रकार का स्ट्रक्चर बन रहा है तो इसके लिए हम चलेंगे वीकली चार्ट पर, और वीकली चार्ट पे क्या देखने को मिलता है तो ये देखने को मिलता है।
डेफिनेटली ये देखने को मिलता है कि स्टॉक एक अप ट्रेंड में अभी काम करता हुआ हमें दिख रहा है। यहाँ से बिल्कुल एक अप ट्रेंड चालू है, ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट ले रहा है, तो अगला सपोर्ट हम लोगों का एक लाख दस हज़ार के आसपास निकलता हुआ मिल सकता है। एक लाख दस हज़ार, एक लाख आठ हज़ार के आसपास निकलता हुआ मिल सकता है। यहाँ से ये रिवर्स होगा, ये देखने वाली बात होगी। अगर रिवर्स होता है तो स्टॉक फिर से हमें सिक्सटी नाइन थाउजेंड का लेवल भी या सेवेंटी थाउजेंड का लेवल भी दिखा सकता है, या और ऊपर अगर आएगा तो यहाँ से, यहाँ से फिर लगभग यहाँ पर आता हुआ तो सेवेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास स्टॉक फिर आता हुआ भी मिल सकता है। तो कोशिश रही है, अभी कोई एक्विजिशन का टाइम नहीं है, जब डाउन ट्रेंड, जब बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक आ जाए तब लेने की आ रही है, या अगर यहाँ पे ब्रेकआउट दिखाता है तो स्टॉक को शॉर्ट टर्म के लिए एक लाख दस हज़ार तक के लिए परचेज किया जा सकता है। तो फिलहाल एमआरएफ को लेकर के बस यही टेक्निकल एनालिसिस। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। धन्यवाद।